हेलो गाइस, आपका स्वागत है हमारे JK Study Stuff में। आज की वीडियो में हम बात करने आ रहे हैं DU कॉलेज के ऐसे स्टूडेंट जो सोल, रेगुलर या फिर एनसीयूएफ से बिलोंग करते हैं और साथ ही साथ वो अभी फर्स्ट सेमेस्टर में है और उनके पास जो कोर्स है वो है BA political science honours और उसके अंदर एक बुक आती है, मतलब आप सब्जेक्ट भी उसे कह सकते हो, वो है यूपीटी, जिसकी फुल फॉर्म है Understanding Political Theory. तो इसकी Unit 3 के हम सेकंड पार्ट की इस वीडियो में बात करेंगे। मैं already first unit and second unit और थर्ड यूनिट का जो फर्स्ट पार्ट है वो कंप्लीट कर चुका हूँ। मतलब थर्ड यूनिट के बारे में जो बेस है वो मैं बता चुका हूँ, बाकी फर्स्ट और सेकंड यूनिट वो पूरी की पूरी कंप्लीट हो चुकी है, जो कि Understanding Political Theory के अंदर आती है। ठीक है, इस वीडियो में हम बात करेंगे Unit 3 के सेकंड पार्ट की। अगर आपने पिछली वीडियोस नहीं देखी है तो ऊपर आपको आई बटन दे रखा है, उस पर क्लिक करके आप वीडियो की प्लेलिस्ट को ओपन करके वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहली बात इसमें ये बताई गई थी, मैंने बताया था आपको Unit 3 में जो है अपना बेस, ठीक है, मैं आपको रिवाइज करवा देता हूँ एक बार कि उसमें हमने जाना था कि राजनीतिक सिद्धांत की परंपरा, ठीक है, जिसमें उदारवाद आता है, मार्क्सवाद आता है, अराजकतावाद आता है और रूढ़िवाद आता है। ठीक है, तो इसमें से ना दो जो है ना कई बार क्वेश्चन आ जाते हैं। उदारवाद के बारे में भी पूछा जाता है जो कि हम जानेंगे ही, ठीक है, और दूसरी बात अराजकतावाद। ठीक है, जो भी अपने 10 ईयर के क्वेश्चन है उस क्वेश्चन पेपर उसमें ना बार बार उदारवाद का ही मतलब जिक्र किया गया है, ज़्यादातर क्वेश्चन उदारवाद को लेकर आता है और दूसरा क्वेश्चन जो है ना ज़्यादातर अराजकतावाद को लेकर आता है। तो हम इसके ऊपर ज़्यादा ध्यान देंगे, बाकी हमें सबके ऊपर ही ध्यान देना है। ठीक है, तो उदारवाद देखो, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ बेस हमने क्या पढ़ा था। बेस में हमने जाना था कि उदारवाद मतलब कि जो शब्द है वो कहाँ से निकला है, इसका मतलब क्या होता है। तो उदारवाद जिसको हम इंग्लिश में ना लिबरलिज्म कहते हैं, और इसकी जो शुरुआत है वो लैटिन भाषा से हुई थी, जिसको हम लैटिन भाषा में लीवर कहते थे। ठीक है, अब इसको हिंदी में क्या कहा जाता है, वो होता है स्वतंत्रता, मतलब आज़ादी। ठीक है, तो उदारवाद ना एक प्रकार की विचारधारा थी, मतलब एक ना लोगों की आइडियोलॉजी या फिर विचारधारा थी। लोगों ने क्या करा, लोगों को लगता था कि हमें आज़ादी चाहिए। ठीक है, मतलब पहले ना लोगों को ना एक व्यक्ति का राज होता था पहले, तो लोगों को लगने लगा कि अब ना सबका राज होना चाहिए। तो धीरे धीरे ना विकास होता गया, तो लोगों की जो मतलब मानसिक विकास है वो भी होता गया, और साथ ही साथ ना लोगों को लगा कि एक व्यक्ति का राज नहीं होना चाहिए, बल्कि सभी व्यक्ति का राज होना चाहिए समाज के अंदर या किसी देश पर। ठीक है, मतलब सभी को अगर अधिकार मिल जाएगा, सभी का राज होगा, तो सभी क्या होंगे, बराबर भी होंगे। और दूसरी बात क्या होगी, सभी को आज़ादी मिल जाएगी। अगर एक व्यक्ति ही कानून बना रहा है और वही क्या कर रहा है, सब कुछ कर रहा है, तो एक प्रकार से उस व्यक्ति के बहुत सारे क्या हैं, सारे के सारे लोग गुलाम हैं। तो वो चीज़ ना पहले हुआ करती थी, केवल एक का राज होता था और दूसरे जितने भी लोग थे वो सारे के सारे गुलाम माने जाते थे। ठीक है, तो जैसे जैसे मानसिक विकास हुआ तो लोगों ने क्या करा, उदारवाद की विचारधारा को भी अपना लिया। उदारवाद की विचारधारा जैसे कि मैंने आपको बताया कि उसका मतलब होता है कि आज़ादी, ठीक है, मतलब लोगों को क्या चाहिए, आज़ादी चाहिए। इसका पूरा कॉन्सेप्ट अपना आज़ादी को लेके जाता है। फिर हमने राज्य की भूमिका को लेकर भी हमने इसमें कुछ जाना था, जिसमें हॉब्स और लॉक ने भी अपने विचार रखे थे, ठीक है। अभी ना हम इसके बारे में और जानेंगे, ठीक है। तो पार्ट सेकंड में ही अपना यहाँ से शुरू होता है, उदारवाद का जनक या पिता। उदारवाद मतलब कि जो ये सबसे पहली डेफिनेशन जो है उदारवाद की, वो किसने दी थी, जॉन लॉक ने दी थी, ठीक है। लेकिन इनसे पहले भी एक और वो थे जिन्होंने मतलब एक विचारधारा, वो विचारक थे जिन्होंने क्या दिए थे, अपने विचार रखे थे उदारवाद को लेकर, लेकिन वो गलत सिद्ध हुए थे, ठीक है। लेकिन विचारधारा जो थी वो किसकी मान ली गई थी, जॉन लॉक की मान ली गई थी। सिंपल बात यह है कि उदारवाद को लेकर जॉन लॉक से पहले एक और व्यक्ति था जिन्होंने उदारवाद के बारे में कुछ अपने पॉइंट्स रखे थे, लेकिन वो गलत सिद्ध हुए। तो उसके बाद जॉन लॉक ने जो पॉइंट रखे थे उसको समाज और देश ने क्या कर लिया, एक्सेप्ट कर लिया, मतलब स्वीकार कर लिया, ठीक है। तो उदारवाद की जो दूसरी परिभाषा वो जॉन लॉक ने दी थी, जिसको मान भी लिया गया था, स्वीकार भी कर लिया गया था, इसलिए उदारवाद का जनक या पिता जॉन लॉक को माना जाता है। तो देखो अभी जो हमने पढ़ा था ना पिछले भी क्लास, मतलब पिछले पार्ट में, तो उसमें ना हमने ना उदारवाद की पूरी की पूरी हमने परिचय या जीवन परिचय, मतलब सॉरी परिचय के बारे में जाना था, ठीक है। लेकिन इसमें हम जानेंगे कि जब उदारवाद नहीं था, मतलब उदारवाद की कोई विचारधारा, कोई आइडियोलॉजी नहीं थी, लोग आज़ादी के बारे में नहीं सोचते थे, तो उससे पहले क्या होता था, ठीक है। जैसे कि मैंने बताया कि उदारवाद में सभी लोग क्या आज़ाद है, ठीक है, सभी का क्या होगा, अपने देश पर राज होगा, कोई भी ऊपर नीचे नहीं है, मतलब सभी क्या कर सकते हैं, अपने कायदे कानून बना, मतलब बनाएंगे तो बनाएगा तो एक व्यक्ति, लेकिन सबको पालन करना है और कोई भी एक दूसरे के ऊपर बोझ नहीं बनेगा। लेकिन पहले क्या होता था, देखो उदारवाद से पूर्व की स्थिति हम जानेंगे तो उसमें क्या हुआ था, इसको आप परिचय के रूप में भी लिख सकते हो, भूमिका के रूप में भी लिख सकते हो। उदारवाद में अधिक से अधिक स्वतंत्रता प्रदान करके समाज का विकास किया जा सकता है। मतलब बोला गया कि उदारवाद में ना, अभी उदारवाद की बात हो रही है, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा अगर लोगों को आज़ादी दी जाए, ठीक है, वो अपने अधिकारों का पालन सही से कर सकते हैं। लेकिन ये नहीं कि उनको आज़ादी दे दी को तो वो दूसरे व्यक्ति को मारने लग जाएगा या फिर दूसरे व्यक्ति को हानि पहुंचाएगा, वो नहीं। इसमें बोला गया कि उदारवाद में आज़ादी है, वो अपने कानून वगैरह, मतलब जो कानून बनाए गए हैं ना पूरे समाज के लिए, उनका तो पालन करेगा, ठीक है, लेकिन साथ ही साथ उसके कुछ अधिकार है, उसके ऊपर उसको क्या दी जाएगी, आज़ादी दी जाएगी। तो समाज का इससे क्या हो सकता है, विकास हो सकता है। दूसरी बात, उदारवाद का विकास सत्रहवीं सदी में पूरी तरह से हो चुका था। जैसे ही सेवनटीन सेंचुरी आई थी तो उदारवाद पूरी तरह से, लिबरलिज्म पूरी तरह से क्या हो चुका था, डेवलप हो चुका था, ये दो बातें मेन। अब इसके बाद देखते हैं अपना क्या हुआ था। उदारवाद से पूर्व मतलब पहले सामंतवाद हुआ करता था। अब ये सामंतवाद क्या होता है, देखो ये ना एक प्रकार का क्या होता है, सिस्टम होता है जिसमें ना एक व्यक्ति का राज होता है, मतलब एक व्यक्ति क्या होता है, राजा होता है या शासक होता है, और वो क्या करता है, कुछ अधिकारियों की नियुक्ति करता है, ठीक है, क्योंकि राजा इधर उधर कहीं नहीं जा सकता, राजा क्या रहेगा महल में। तो राजा क्या करता था, एक मतलब कुछ व्यक्तियों को नियुक्त करता था, और वो क्या होते थे, जमींदार, लैंडलॉर्ड हुआ करते थे, ठीक है। अब वही जमींदार क्या करते थे, पहले जैसे कि हम सब जानते हैं कि भारत पूरा का पूरा क्या था, कृषि प्रधान देश, मतलब भारत एक कृषि प्रधान देश है, तो ज़्यादा से ज़्यादा जितने भी इनकम के रिसोर्सेज है वो सारे के सारे खेती से रिलेटेड होंगे या कृषि से रिलेटेड होंगे। तो पहले ना ज़्यादा से ज़्यादा किसान हुआ करते थे, पूरे भारत में जितने भी इनकम होगी वो ज़्यादातर कृषि से आती थी, ठीक है। तो राजा क्या करता था, कुछ अधिकारियों को नियुक्त करता था जिनको जमींदार कहा जाता था। वो बिचौलिए या फिर मध्यस्थता की भूमिका निभाते थे, और साथ ही साथ वो जो जमींदार थे वो किसानों के पास जाकर किसानों का शोषण करते थे, उनके साथ अत्याचार करते थे, क्योंकि राजा ने क्या बोला उनको कि तुम जमींदार हो और तुम्हें मैंने नियुक्त किया है और तुम कहाँ जाओगे, किसान के पास, और कर लेकर आओगे, बस टैक्स के लिए भेजता था राजा। लेकिन क्या होता था, टैक्स लेते लेते ना जमींदार क्या करते थे, किसानों का शोषण भी करते थे। अगर जो किसान टैक्स देने में, अगर टैक्स देने के सक्षम नहीं है तो उसका मतलब कि उसके साथ शोषण किया जाता था, उसको मारा पीटा कुछ भी करके उनको टैक्स लेकर राजा के पास जाना होता था, बस ये है। और अगर जमींदार एक सही टाइम पर, अगर जमींदार ना सही टाइम पर किसानों से टैक्स लेकर राजा के पास नहीं पहुँचते थे, तो जमींदारों की जो नौकरी थी जो राजा ने उन दी थी, वो मतलब जमींदार क्या होते थे, हट जाते थे, ठीक है। अगर जमींदार अपना काम सही समय पर नहीं कर पाते थे तो उन जमींदारों को हटा दिया जाता था। तो इसलिए जमींदार ना किसानों का शोषण करते थे, ठीक है, अपनी नौकरी बचाए रखने के लिए। तो ये सामंतवाद के अंदर हुआ करता था, मतलब एक ही व्यक्ति है जो क्या होता था, राजा होता था, ठीक है, एक ही व्यक्ति का क्या चलता था शासन, बाकी सारे के सारे एक तरीके से क्या है, राजा से बंधे हुए हैं, ठीक है। राजा की बात उन्हें माननी ही पड़ेगी, और राजा ने अगर कोई भी कायदे कानून नियम वगैरह कुछ भी लागू कर दिया तो वो बिना, जो लोग हैं ना या जनता है, वो बिना किसी प्रश्न के उसके जो कायदे कानून है या नियम है उसको मान लेती थी। मतलब उस समय ना राजा से कोई भी क्वेश्चन नहीं किया जाता था। तो ये सब था सामंतवाद में। देखो इसको मैं एक्सप्लेनेशन के थ्रू भी समझा देता हूँ। सामंतवाद ना भारत में नहीं था, बल्कि भारत के बाहर भी था, यूरोपीय जो कंट्री है ना, यूरोपियन कंट्री, वहाँ पे भी था।
तो देखो इसमें अब इसके थ्रू जान लेते हैं, जो मैंने आपको एक्सप्लेनेशन दी है ना, मतलब अभी ये समझाया था वही चीज़ इसमें लिखी हुई है। इस तंत्र मतलब सिस्टम, तंत्र को बोलते हैं सिस्टम, ठीक है। इस सिस्टम में राजा का शासन होता है, ठीक है, तथा कुछ जमींदारों की नियुक्ति वो कौन करता है, राजा करता है। कुछ जमींदारों की नियुक्ति जो मध्यस्थों मतलब कि बिचौलिए की भूमिका निभाते हैं। मध्यस्थ मतलब कि देखो राजा ने किसको नियुक्त करा, जमींदार को। जमींदार क्या करते थे, किसानों से कर लेकर वापस राजा को देते, तो बीच में कौन है, जमींदार, तो इसलिए इनको बिचौलिया भी कहा जाता है। तथा राजा के द्वारा नियुक्ति नियुक्त किए गए जमींदार किसानों से कर वसूलते थे तथा किसानों का शोषण भी करते हैं, ठीक है। यही जो मैंने आपको बताया था। पंद्रहवीं सदी में यूरोपीय देशों में सामंतवाद फैला हुआ था। पंद्रहवीं सदी जब थी तो उस समय ना पूरे यूरोपियन कंट्रीज़ में क्या फैला हुआ था, सामंतवाद, यही व्यवस्था चलती थी। देश की समस्त शक्तियाँ, देश के अंदर कंट्री के अंदर जितनी भी पावर होगी ना, वो सारी की सारी किंग मतलब राजा के पास होती थी। जब समस्त शक्तियाँ राज्य के पास अर्थात राजा के पास थी तो सामंतवाद के समय में एक व्यक्ति को महत्व दिया जाता था, वो कौन था, राजा। क्योंकि राजा कुछ भी बनाए, कोई सा भी नियम बनाए, जनता उस पर क्वेश्चन वगैरह कुछ नहीं करेगी, जनता को बस उसको फॉलो करना है। जनता के चाहे अधिकार या किसी भी चीज़ का उल्लंघन हो रहा हो वो नहीं देखना, बस राजा ने कहा है तो वो नियम अब बन चुका है और उसको पालन करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो एक व्यक्ति को महत्व दिया जाता था, बाकी लोगों के अधिकारों पे ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता था। सामंतवाद का जो काल था, मतलब ये वाला जो समय था ना जिसमें ये सब एक्टिविटी हुआ करती थी, राजा, जमींदार और किसान, तो उसमें लोगों में बहुत से अंधविश्वास भी थे। मतलब लोगों को ना लूटा भी जाता था और कई बार ना धर्म के नाम पे भी लोगों को लूटा जाता था, ठीक है। परंतु जैसे जैसे समय बीतता गया तो लोगों का मानसिक विकास भी हुआ। मतलब लोगों ने क्या करा, एक आइडियोलॉजी बना ली कि हमें अब राजा के जो भी नियम है उसका पालन नहीं करना है। तो धीरे धीरे मानसिक विकास होता गया ना, तो उसके बाद ना समाज का भी विकास हुआ और साथ ही साथ देखो अभी एक्टिविटी क्या होती है, जो सामंतवाद का काल था ना वो थोड़ा सा बदल जाएगा, ठीक है। अभी एक व्यक्ति का राज चल रहा था तो एकदम से देखना पूरी की पूरी जो स्थिति है वो पलट जाएगी। फिर एक काल आ गया पुनर्जागरण का काल। देखो अब ना पुनर्जागरण का मतलब होता है लोग ना जागरूक हो गए, अवेयर हो गए, ठीक है। पहले देखो राजा जो हुआ करते थे वो एक ही व्यक्ति का राज होता था उस समय, मतलब सामंतवाद में एक व्यक्ति का राज था जो राजा था, ठीक है, वही कायदे कानून बनाएगा, लेकिन जनता कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछेगी कि क्यों बनाया कैसे बनाया, ठीक है। लेकिन अब क्या हुआ, जैसे जैसे समय बीता लोगों का, लोगों की बुद्धि का विकास हुआ, तो लोगों ने क्या करा, लोग पुनर्जागृत हो गए, मतलब लोग अवेयर हो गए, जाग गए।
ये वाला समय कहलाता है पुनर्जागरण काल, जब लोगों ने क्या करा, आंदोलन चलाने शुरू कर दिए कि हमारे साथ गलत हो रहा है तो हम इस आंदोलन को चलाएंगे, ठीक है। तो लोगों ने ना क्या करा, अपने अधिकारों के लिए एक कई प्रकार के आंदोलन चलाए, ठीक है, और अपने अधिकारों की रक्षा की। तो लोगों ने राजा से प्रश्न करना भी शुरू कर दिया। अब लोग अवेयर हो गए, तो अगर राजा कोई सा भी कायदे कानून नियम वगैरह बनाता है तो अब जनता पूछेगी कि ये वाला नियम क्यों बना है, इसमें हमारा क्या फ़ायदा है, ठीक है। अगर राजा नहीं दे पाता था आंसर कि हमने ये वाला जो नियम है वो इसलिए बनाया है, अगर जनता देखती थी कि इससे तो हमारी हानि हो रही है, तो जनता क्या करती थी, फिर आंदोलन करती थी राजा के विरुद्ध, ठीक है। तो इतना था, राजा से प्रश्न करना भी शुरू कर दिए लोगों ने, क्योंकि लोग अब पुनर्जागृत हो चुके हैं। इस वाले काल को बोलते हैं पुनर्जागरण का काल, ठीक है, जिसमें लोगों ने राजा से प्रश्न करना शुरू कर दिया कि ये वाले नियम क्यों बनाए हैं, इससे हमारा क्या फ़ायदा है। अगर लोगों को फ़ायदा नहीं होता था तो लोग क्या करते थे, जन वो राजा के विरुद्ध आंदोलन चलाते थे। तथा लोगों ने आवाज़ उठाना भी शुरू कर दिया तथा विज्ञान मतलब साइंस का भी विकास होने लग गया और इसी बीच उदारवाद का भी जन्म हो गया। अब देखो ये वाला जो था ना उदारवाद के समय से पहले वाला था, मतलब उदारवाद कैसे आया, ऐसी क्या स्थिति बनी जिस तरह से लोगों ने क्या बनाई, एक आइडियोलॉजी बनाई जिसको उदारवाद कहा जाता है, ठीक है। अब देखो पहले राजा का राज हुआ करता था, ठीक है, मतलब एक ही व्यक्ति राज करता था, बिना क्वेश्चन करे जनता को पालन करना पड़ता था। लेकिन पुनर्जागरण का काल आया तो लोगों ने प्रश्न करना शुरू कर दिए, ठीक है, और आंदोलन भी शुरू किए। फिर उसके बाद ना सभी लोग क्या हो गए, सभी लोगों को ना उनके अधिकारों की रक्षा करने का मौका मिल गया। अब सभी लोग अपने अधिकारों की रक्षा कर सकते हैं, तो एक तरीके से सभी लोग क्या है, आज़ाद हैं, ठीक है। तो इसलिए उदारवाद का जन्म हो गया, जिसको बोलते हैं सभी लोग क्या है इसमें आज़ाद हैं, सभी लोगों को लिबर्टी है, मतलब फ्रीडम भी है। अब इसके बाद देखो उदारवाद के विभिन्न विचारक, मतलब कौन-कौन से लोग थे जिन्होंने उदारवाद की परिभाषा दी। कभी भी अगर आप मतलब एग्ज़ाम देते हो, ठीक है, अभी जैसे हमने फर्स्ट यूनिट पढ़ी थी, सेकंड यूनिट भी पढ़ी थी, तो उसमें जितने भी मतलब एक दो कॉन्सेप्ट जो मेन माने जाते हैं, जैसे राजनीतिक सिद्धांत, तो उसके बारे में किन किन लोगों ने परिभाषा दी, कौन कौन से विचारक थे जिन्होंने उनके बारे में सोचा, तो उसके बारे में भी हमने परिभाषा जानी थी। तो ऐसी ना मैं उदारवाद का अगर क्वेश्चन आता है तो आपको ना भूमिका के बाद विभिन्न परिभाषाएं लिखनी है जो अलग-अलग विचारकों ने दी थी, जो उदारवाद के बारे में सोचते थे। तो जॉन लॉक जो थे उन्होंने क्या परिभाषा दी थी उदारवाद की। देखो उदार इनको मतलब जॉन लॉक को उदारवाद का जनक या पिता कहा जाता है, ठीक है। ये मैंने आपको पहले भी बताया था, अभी जैसी वीडियो स्टार्ट की थी। इनके अनुसार राज्य का निर्माण प्राकृतिक अधिकारों के संरक्षण मतलब सुरक्षा या प्रोटेक्ट के लिए किया गया है। जो भी अपने राज्य है उसका निर्माण इसलिए किया गया ताकि प्राकृतिक अधिकारों का संरक्षण या फिर उसको प्रोटेक्ट किया जा सके। अब प्राकृतिक अधिकार ऐसे कौन-कौन से अधिकार हैं, पहला है जीवन जीने का अधिकार, दूसरा है संपत्ति का अधिकार, तीसरा है स्वतंत्रता का अधिकार। इसमें जो सी पार्ट है वो सबसे ज़्यादा मेन है, स्वतंत्रता का अधिकार, क्योंकि ये पूरा का पूरा किस पे डिपेंड है, उदारवाद पे। तो ये बताया है कि उदारवाद है ना एक तरीके से प्राकृतिक अधिकारों के संरक्षण के लिए बनाए गए हैं। मतलब राज्य जो है ना, उदार राज्य वो किस लिए बनाया गया है, प्राकृतिक अधिकारों की सुरक्षा के लिए बनाया गया। और इसमें तीन अधिकार आते हैं, वो मैंने बता दिए। फिर यदि शासक मतलब यदि राजा प्राकृतिक अधिकारों के संरक्षण प्रदान नहीं करवाता, अगर राजा ऐसा कोई कार्य करता है जिससे किसी व्यक्ति के प्राकृतिक अधिकारों को क्या पहुंच रही है, हानि पहुंच रही है, जैसे कि किसी जी किसी के जीवन को खतरा पहुंच रहा है, किसी की प्रॉपर्टी को खतरा पहुंच रहा है, या किसी की आज़ादी छीनी जा रही है, राजा ने कोई ऐसा नियम बना दिया या राजा इनको प्रोटेक्ट नहीं कर पा रहा, तो जनता शासक के विरुद्ध जाकर शासक को हटा सकती है और उसके विरुद्ध क्या चला सकती है, आंदोलन। इनके अनुसार मनुष्य विवेकशील प्राणी है, मतलब उसमें बुद्धि होती है। ये व्यक्ति के प्राकृतिक अधिकारों पर बल देते थे। जो लोग ज़्यादातर ना इसी अधिकार पर बल देते हैं, जीवन जीने का अधिकार, संपत्ति का अधिकार और स्वतंत्रता का अधिकार, ठीक है। देन सेकंड आता है लॉस्की। लॉस्की भी एक प्रकार के विचारक थे जिन्होंने उदारवाद की विचारधारा रखी है, मतलब उदारवाद के बारे में अपने पॉइंट रखे हैं। लॉस्की के अनुसार उदारवाद का संबंध संप्रदाय से कम, मानव के स्वभाव से ज़्यादा है। मतलब धर्म वगैरह इन सबसे कम है इनका रिलेशन उदारवाद का, लेकिन मानव के बिहेवियर, स्वभाव जो भी है ना उससे ज़्यादा है। तो गाइज़ ये था अपना जो Unit 3 का सेकंड पार्ट। I hope guys आपको ये वीडियो जरूर पसंद होगी। इस वीडियो में मैंने जाना कि उदारवाद के जनक या पिता कौन है, उनकी डेफिनेशन, मतलब उदारवाद की जो अलग-अलग डेफिनेशन है जो दो विचारकों ने रखी है, और उसके बाद भी हम जानेंगे कि कौन-कौन से विचारक हैं जिन्होंने उदारवाद की परिभाषा रखी है, उसको हम थर्ड पार्ट में जानेंगे। बाकी हमने उदारवाद से पहले की स्थिति भी जानी थी कि पहले समाज कैसा हुआ करता था, समा-, सामंतवाद था, फिर धीरे-धीरे विकास हुआ लोगों का तो पुनर्जागरण का काल आ गया, फिर धीरे-धीरे और विकास हुआ तो उदारवाद का समय आ गया। तो ये था अपना उदारवाद के बारे में थोड़ी सी और इन्फॉर्मेशन। बाकी थर्ड पार्ट या फिर फोर्थ पार्ट के थ्रू हम इस यूनिट को पूरा का पूरा कंप्लीट कर देंगे। आई होप गाइस आपको वीडियो जरूर पसंद होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिए, और साथ ही साथ अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल नोटिफिकेशन पे क्लिक करके आप हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत पा सकते हैं। सो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। So thanks for watching this video.